हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Aapka Apna Education में। आज की ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि एडेड जूनियर हाई स्कूल भर्ती नोटिफिकेशन जो निकला था उस पर High Court द्वारा रोक लगा दी गई है। तो दोस्तों आज की वीडियो ज़रूर पूरी देखिएगा ताकि आपको पता चल सके कि एडेड जूनियर हाई स्कूल भर्ती फिर से कब दोबारा बहाल हो सकेगी। तो यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल Aapka Apna Education पर नए हैं तो कृपया आप हमारे यूट्यूब चैनल Aapka Apna Education को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए और साइड में बने इस नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दीजिए। तो शुरू करते हैं आज की video. Aided junior high school भर्ती विज्ञापन पर फिर लगा ब्रेक, न्यायालय के आदेश के चलते एक मार्च बाद हो सकेगा जारी। राज्य ब्यूरो प्रयागराज। प्रदेश के तीन हज़ार उनचास अशासकीय सहायता प्राप्त जूनियर हाई स्कूलों की शिक्षक भर्ती फिर पर फिर ग्रहण लग गया है। इस बार High Court ने committee of management Adarsh junior high school की याचिका पर एक मार्च तक के लिए स्थाना स्थगनादेश जारी कर दिया है। इससे प्रधानाध्यापक तीन सौ नब्बे व सहायक अध्यापक पंद्रह सौ चार सहित कुल अट्ठारह सौ चौरानवे पदों के लिए गुरुवार को विज्ञापन जारी नहीं होगा। इसके पहले शासन देश में खामी की वजह से तय समय पर विज्ञापन जारी नहीं हो सका था। ऑनलाइन आवेदन की समय सारिणी में भी बदलाव किया गया था। एडेड जूनियर हाई स्कूल की शिक्षक भर्ती का इंतजार बढ़ता जा रहा है। सरकार ने नियमावली में संशोधन करने के एक साल बाद रिक्त पदों पर भर्ती कराने का आदेश दिया था। इम्तिहान कराने की का जिम्मा परीक्षा नियामक पदाधिकारी उत्तर प्रदेश प्रयागराज को सौंपा गया। भर्ती के लिए अब तक तीन शासनादेश अट्ठारह जनवरी तथा दस व उन्नीस फरवरी को जारी हो चुके हैं। दस फरवरी को जारी आदेश में कई गलतियां होने के कारण शासन को संशोधित आदेश उन्नीस फरवरी को जारी करना पड़ा था। परीक्षा संस्था को पच्चीस फरवरी को भर्ती का विज्ञापन जारी करना था। इसके पहले ही High Court ने भर्ती पर स्थगनादेश जारी कर दिया। नियमावली में संशोधन का विरोध। योगी सरकार ने शिक्षक भर्तियों में मेधावियों को जगह दिलाने के लिए लिखित परीक्षा का प्रावधान किया है, इसलिए नियमावली में संशोधन हुआ। Committee of management Adarsh junior high school ने High Court में याचिका दाखिल करके कहा कि भर्ती के नियम में बदलाव विधि सम्मत नहीं है। न्यायमूर्ति विवेक कुमार बिड़ला ने यथास्थिति का आदेश देते हुए कहा कि इस मामले में सरकार की ओर से जवाब दाखिल है, लेकिन वह रिकॉर्ड पर नहीं है, इसलिए एक मार्च प्रकरण की सुनवाई होगी। तो दोस्तों एक मार्च के बाद क्या होता है इसके लिए हम दोबारा ज़रूर वीडियो बनाएंगे। आज की वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। कल फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।